दोस्तों अगर आपको फिल्म इंडस्री में जाना है, फिल्म इंडस्री में अपना करियर बनाना है, तो ये टाइम आपके लिए बेस्ट रहेगा, क्यूंकि अभी फिल्म इंडस्री सिर्फ और सिर्फ मूवीज और सीरियल तक लिमिटेड नहीं है, यहाँ पे बहुत सारी व जो आपको फिल्म इंडस्री में लेकर जा सकते हैं, दोस्तों इस इंडस्री में जाने के लिए आपके पास कोई डिगरी होनी चाहिए, ऐसा जरूरी नहीं है, बिना डिगरी के भी आप इस इंडस्री में जा सकते हो, लेकिन आपके अंदर टैलेंट होना चाहिए, और आप के कुछ context होने चाहिए जो आपको उस industry में जाने के लिए मदद करेंगे अगर आपके context नहीं है तो आपको struggle ज्यादा करना होगा अगर आपके पास में talent है so definitely आप जाप आओगे अच्छे level पे लेकिन अगर आपके पास में कोई कॉंटेक्ट नहीं है तो आपको struggle थोड़ा ज्यादा करना होगा अगर आपके पास में कुछ अच्छा network है तो आपका struggle थोड़ा कम रहेगा दोस्तों यहाँ पे इस industry में जाने के लिए जो talent चाहिए जो skill चाहिए वो acquire करने के लिए आपको कुछ courses करने होंगे इस वीडियो में हम लोग discuss करने वाले हैं टॉप 10 colleges इन इंडिया में करीब 10 colleges के बारे में हम लोग discuss करेंगे जहां पर जाकर आप यह courses कर सकते हो और इस industry के लिए अपने आपको तैयार कर सकते हो हेलो गाइज वेलकम टॉप करिया दिस इस मोहमाद और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं top colleges in India for filmmaking courses दोस्तों यहाँ पर मैंने colleges 1 to 10 करके rank नहीं किये हैं मैं randomly एक के बाद एक college के मैं आपको बताऊंगा लेकिन मैंने कुछ 10 colleges select किया है जो एक अच्छे level पर हैं आप अपने हिसाब से इन colleges को rank कर सकते हो और अपने हिसाब से अपने budget के हिसाब से अपने criteria के हिसाब से college select कर सकते हो दोस्तों यहाँ पर एक आपको courses अलग अलग तरीके के मिलेंगे किसी college में आपको graduation course मिलेगा जो तीन से चार साल का रहेगा किसी college में आपको certification course मिल जाएगा जो करीब 6 महने से लेकर एक साल तक कर रहेगा किसी college में आपको डिप्लॉमा या फिर पीजी डिप्लॉमा कोर्स मिलेगा जिसका डिउरेशन एक साल से लेकर दो साल तक रहेगा तो आपको यह डिसाइड करना है कि आपके पास में टाइम किटना है और आप उस कोर्स के लिए एलिजिबल हो या नहीं एलिजिबल हो इसके बेजिस पे आप व सबसे पहले है film and television institute of India जो के पूने में है दोस्तों यहाँ पे इस college में courses की बात करें आपको PG diploma and PG certificate जिसे courses यहाँ पे आपको मिलेंगे जिसका duration एक साल से लेकर दो साल के आसपास रहेगा दोस्तों fees की बात करें so approximately 1.5 lakh per year के आसपास आपकी fees यहाँ पे रहेगी और eligibility की बात करें so graduation compulsory है किसी भी field में आपका graduation होना जरूरी है तो ही आप इस course के लिए यहाँ पे apply कर सकते हो disciplines की बात करें मतलब कौन से field में कौन से branches में आपको यह particular course मिलेगा so यहाँ पे direction and screenplay, cinematography, editing, sound recording and sound design उसके अलावा art direction and production design उसके अलावा screen acting and screenplay writing जैसे courses यहाँ पे आपको मिल जाएंगे दोस्तों यहाँ पे जाने के लिए एक entrance exam होगा और एक interview होगा यह clear करने के बाद में आपको यहाँ पे admission मिलेगा दोस्तों next college है सत्यजीत रे Film and Television Institute जो के कौकता में है यहाँ पे आपको PG diploma course मिलेगा जिसका duration तीन साल का रहेगा यह course जो है वो आपको production for film and television, direction and screenplay writing, cinematography, sound recording and design, editing and animation cinema जैसे subjects में आपको यह course मिल जाएगा eligibility की बाद करें सो अगेन यहाँ पे graduation, composer यह किसी भी field की bachelor's degree आपके पास में होनी चाहिए तो आप यह course कर सकते हो admission की बाद करें सो national level का एक test होता है JET का यह test आपको clear करना होगा उसके बाद में interview होगा और उसके बाद में आप यहाँ पे admission ले सकते हो यहाँ पे fees की बाद करें सो approximately 1.25 lakh per year के आसपास यहाँ पे आपका expense रहेगा तो सो next college है Center for Research in Art of Film and Television जो के Delhi में है यहाँ पे courses की बाद करें सो आपको diploma या फिर PG diploma दोनों courses मिलेंगे मतलब अगर आपके पास में graduation का degree है तो भी आपको कर सकते हो अगर आपके पास में graduation का degree नहीं है आपने 12th clear किया है तो भी आप यह course कर सकते हो डीटेल में course की बाद करें so TV journalism, acting and modeling, radio jockey, film making, sound recording, cinematography, editing, creative writing और photography जैसे courses आपको यहाँ पे मिल जाएगा duration यहाँ पे 1 साल का रहेगा और eligibility की बाद करें so अगर आपने 12th clear किया है तो भी आपको admission मिल जाएगा अगर आपके पास में graduation degree है तो भी आपको admission मिल जाएगा fees की बाद करें so approximately 75,000 से लेकर 1.5 lakh के आसपास यहाँ पे आपकी fees रहेगी per course और admission की बाद करें so यहाँ पे कुछ ज्यादा test वगेरे नहीं रहेंगे सिर्फ और सिर्फ interview के basis पे आपको यहाँ पे admission मिल जाएगा दोस्तो next institute है LV Prasad institute of film and television जो के बैंगलूरू में है चिन्नई में है और थिरुवननपुरम में है तीन अलग-अलग campus है इस institute के यहाँ पे courses की बात करें so PG diploma, diploma और certification जैसे courses आपको मिल जाएंगे यहाँ पे graduation level का course नहीं है PG diploma अभी तक जितने भी colleges देखें वहाँ पे ज्यादा तर diploma, PG diploma और certification जैसे courses है graduation वाले courses हम आगे आने वाले colleges में देखेंगे so यहाँ पे आपको direction, screenplay, cinematography जैसे subjects मिलेंगे limited है तीन चार subjects ही है उसमें आप कर सकते हो fees की बात करें so 50,000 से लेकर 2 lakh per year यहाँ पे आपका expense रहेगा और admission की बात करें so इनका एक entrance procedure रहेगा, entrance test रहेगा उसके basis पे आपको यहाँ पे admission मिल जाएगा दोस्तो next college है Whistling Wood International जो Mumbai में है, यहाँ पे courses की बात करें so आपको BA या फिर BAC देखें, यहाँ पे graduation level जैसे course यहाँ पे आपको मिल जाएगे BA या फिर BAC in filmmaking and in screenwriting में आपको मिल जाएगा, अगर आपको master's degree करना है MA so MA in filmmaking भी यहाँ पे available है, अगर आपको diploma करना है screenwriting में, so वो भी यहाँ पे available है fees की बात करें, so approximately यहाँ पे 4 to 10 lakh per year का आपका expense रहेगा, देखिए बहुत ज्यादा costly है क्योंकि यहाँ पे इनके standards उतने ज्यादा है, यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़े high-five level में मिलेगी, आपके context भी यहाँ पे अच्छे रहेंगे so इसी लिए इस college की fees जो है, वो बहुत ज्यादा है, उसके अलावा admission की बात करें, so entrance exam आपको देना होगा और उसके बात में आपका PI होगा, उसके basis पर आपका selection होगा, duration जो है, वो course to course अलग-अलग duration रहेगा, bachelor's degree का 3 साल रहेगा, master's degree का 2 साल रहेगा, और जो diploma है, उसका duration जो है, वो एक साल रहेगा दोस्तों, next college है, National Institute of Film and Fine Arts, जो कॉलकता में है, यहाँ पे आपको diploma, course मिल जाएगा, full time में, और अगर आपको part time में करना है, तो part time में भी आपको मिल जाएगा, filmmaking, film editing और cinematography जैसे courses यहाँ पे आपको मिल जाएगे, duration की बात करें, so इनका जो course है, उसमें 18 month आपको training मिलेगी, औ 6 month आपको internship करनी रहेगी, so एक अच्छा option है, आप कहीं पे जाके internship कर सकते हो, आपके context बढ़ेंगे, आप अपना काम display कर सकते हो, so यहाँ पे अच्छा आपको मौका मिलेगा, admission की बात करे, so इनका entrance test होता है, और उसके बाद में personal interview होता है, यह clear करने के बाद में आपको admission मिल design अहमदाबाद, अगर आपको film industry में जाना है, और कुछ technical करना है, कुछ editing में जाना है, और वो भी animation को लेकर, so यह आपके लिए best रहेगा, यहाँ पे आपको courses की बात करें, so bachelor's in design का course आपको मिलेगा, जो के 4 साल का course रहेगा, in depth आपको सीखने को मिलेगा, यहाँ पे animation filmmaking के ब यहाँ पे आपको admission भी उतना easily नहीं मिलेगा, आपको NID का एक entrance exam देना होगा, जिसको DAT बोलते है, NID, DAT, national level exam है, यह clear करने के बाद में, आपको merit के basis पे वहाँ पे admission मिलेगा, और fees भी यहाँ पे काफी ज्यादा है, approximately 3 to 4 lakh per year, कि आस पास यहाँ पे आपका expense रहेगा, लेकि में, particularly animation में, editing वगेरे में जाना है, और अगर आपको इस institute में admission मिल रहा है, so definitely आपका जो path है, आगे का path वो बहुत ही अच्छा रहेगा, आपको बहुत सारे options आगे जाकर मिलेगी, मतलब बहुत सारे opportunities आगे जाकर आपको मिल पाएगी, दोस्तों, next college है, Asian Academy of Film and Television, जो NOIDA में ह यहाँ पर courses की बात करें, so B.A.C., M.S.C., Diploma और Short Term Certificate courses जैसे variety of courses यहाँ पर मिल जाएंगे, और वहाँ पर भी domain की बात करें, so acting, cinematography, direction, post production, sound, editing, theater and drama, जैसे field में आपको यह course मिल जाएंगे, admission की बात करें, so entrance, test, plus interview यहाँ पर आप कर रहेगा, fees की बात करें, so approximately 1.5 to 2 lakh per year के असपास आपका expense रहेगा, और duration जो है, वो, depend करता है, अलग-अलग तरीके के course के ऊपर, आपका duration जो है, वो, मतलब, एक साल से लेकर, तीन साल के असपास आपका duration रहेगा, दोस्तों, next institute है, Z Institute of Media Arts, इनके बहुत सारे campus है, मुंबई में, certificate और diploma दोनों तरीके के courses मिलेगा, जिसका duration दो महिने से लेकर, दो साल तक का duration रहेगा, depending on the course, domain की बात करें, so यहाँ पे आप TV journalism, film making, cinematography, editing, sound recording, acting, और screen writing, जैसे subjects में, आप यह course कर सकते हो, यहाँ पे fees जो है, वो, 80,000 से लेकर, 1 lakh के आसपास रहेगी, और again, duration जो है, आपका, वो course to course आपका vary करेगा, दोस्तों, next college है, Annapurna College of Film and Media, जो के हैधराबाद में है, यहाँ पे आपको course जो है, वो, BA, बनला, bachelor's degree के form में मिलेगा, और certification courses भी यहाँ पे आपको मिलेगा, domain की बात करें, so direction and script writing, editing, sound recording and design, advertising and digital marketing, photography, radio jockey, 3D animation and visual effects के form में, यहाँ पे आपको courses मिल जाए करेंगे, fees की बात करें, so 3-4 lakh के आसपास यहाँ पर year आपका expense रहेगा, दोस्तों, यहाँ पे हमने करीब 10 colleges के बारे में discuss किया, 10 अलग-अलग institutes के बारे में discuss किया, जो एक अच्छे level पे है, all over India की बात करें, इसके अलवा, आपको बहुत सारे अलग-अलग छोटे level पे institutes म मिल जाएंगे, जहाँ पे जाकर भी आप courses कर सकते हूँ, यह जो dust colleges और dust institutes की मैंने बात की है, यहाँ पे आपको benefit रहेगा, कि यहाँ पे आपके जो teachers रहेंगे, जो trainers रहेंगे, वो already well industry के लोग रहेंगे, so आपके context यहाँ पे अच्छे रहेंगे, अगर आप किसी और institute से कर रहे हो, so मैं आपको suggest करूँगा, कि देखो वहाँ पे जो trainer है, teacher है, वो किसी production house से associated है या नहीं है, आपके लिए वो कुछ context ला सकता है या नहीं ला सकता है, यह देखना आपके लिए important चीज है, उसके अलावा, अब देखो कि कितना time practically वो चीज सिखा रहे हैं, सिर्फ सिर् पे तो focus नहीं कर रहे हैं, यह जो institutes मैंने discuss किये, यहाँ पे maximum चीजे आपको practically सिखाई जाएगी, उसके अलावा, आपको देखना है कि time duration आपके पास में कितना है, और course के लिए कितना चाहिए, अगर आपने fresh अभी 12th complete किया है, आपके पास मैं अच्छा खासा time में मैं आप आपको suggest करूंगा कि आप bachelor's degree course करो, BA या फिर B.Sc. वाला जिसमें at least 3 साल आप यहाँ पे काम करके बहुत सारी चीजे सीख पाऊगे, और अपने आपको अच्छे से industry में लेकर जा सकते हो, अगर आपने graduation complete किया है, और किसी भी field में graduation कर लिया है, लेकिन अभी आपका interest है इस film industry में जाने के लिए, तो आप PG diploma या फिर PG certification जैसा course कर सकते हो, जिसका duration एक साल से लेकर दो साल के असपास रहेगा, दोस्तों यहाँ मैं आपको suggest करूंगा कि ऐसा course चूज करो, जिसका duration minimum एक साल का हो, ताकि आप चीजों को अच्छी तरह से सीख पाऊ, उसके बार में आपको आपके budget के according, आपको college select करना होगा, और उसके बार में आप इस industry में अच्छे से चाह सकते हो, दोस्तों यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगाओ, इससे like जरूर कीजेगा, share कीजे अपने दोस्तों के साथ में, जिन्हें इस industry में जाना है, और ऐसे ही career related, job related, college related information आपको regular basis पे चाहिए, तो हमारे चैनल को subscribe जरूर कीजेगा, thank you for watching.